हेलो एस्टुएंट्स वेलकम इस्टार करेंट पाइंट चैनल आज हम इस्टूडी करेंगे क्लास 10 के चैप्टर लाइट रिफ्लेक्षन एंड रिफ्लेक्षन के बारे में यहने की परावर्तन और अपवर्तन के बारे में आपको यह पताए कि चैप्टर बहुत ही तो बैद बता दो आपको इस chapter को हमने 3 part में divide किया है first part second part third part में चीक है इस chapter में पढ़ेंगे क्या क्या light के बारे में पढ़ेंगे reflection के बारे में पढ़ेंगे exploration के बारे में remote पढ़ने को है साथी नुमेरिकल जो नुमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है तो नुमेरिकल को बारे में पढ़ना भी उतना ही इंपॉर्टेंट जितना की देखते हैं पार्ट यंड यहां इस पॉले क्टल नुदिधस का चैपगर वाइद आम हम इन पढ़ने कितना एकर किक्यों सुघ्राइब के प्रकास क्या है टाइप आफ ऑब्जेक्ट वस्तुन के प्रकार उपेक है ट्रांस्पेरेंट है ट्रांस्ट टैप के अब्जेक्ट होते हैं उनसे क्या पढ़ता है इसे सबस्क्रानि थेक्ट परावर्टन काकर है और रूल ऑफ रिएकल या जो सकती है हम यहां पर देखेंगे और rule of image formation यानि कि image बनने के क्या क्या basic rules होते हैं उनको हम यह पर देखेंगे इतना हम part 1 में देखेंगे फिर हम part 2 आपको देखेंगे part 2 में क्या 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 देखेंगे image formation by spherical mirror यानि कि गोली दर्पनों द्वारा प्रुत्रिम का बनना कॉंके mirror convex mirror उनसे image कैसे बनती है कितनी image बनेंगी किस टाइप से बनेंगी वह हम part 2 में cover करेंगे sign convention कि plus sign कहाते V minus कब होता है V plus कब होता है M minus कब होता है F की value minus में कब होगी plus में कब होगी यह हम sign convention चिन परिपाटी second part में use of concave and convex mirror कॉंके mirror और convex mirror की uses कहां कहां है उनको देखेंगे and mirror formula and numerical mirror formula and magnification आवर्धन और mirror formula के बारे में देखेंगे और सबसे लास्ट में देखेंगे numerical ठीक है इस second part में third part में क्या है reflection के बारे में देखेंगे अपवर्तन क्या हो इस प्रेक्शन रिफ्रेक्टिव इंडेक्स तीक है यह अपवर्धनांग lens के टाइप देखेंगे वाण टाइप आफ लेंसे image formation by lenses concave lens और convex lens से image कैसे बनेंगी और कितनी बनेंगी वह हम यहां देखेंगे lens formula and magnification जैसे mirror formula वैसे lens formula उसका magnification देखेंगे and power of lenses power of lens याने कि lens की छुटा क्या है इनके बारे में पूरा हम यहां पर study करेंगे तो इस भी इस chapter को में तीन पार्ट में divide किया है first part second part third part अगर आप में चैनल subscribe नहीं किया तो आप चैनल subscribe कर लिए जिसमें आपको सारे parts up to date हो मिलते रहें और आप आसानी से इस chapter को समझ सकें तो start करते हैं आज के लिए start करते हैं पहला topic है what is light तो पता दो light क्या होती है actually light को हम खुद नहीं देख सकते हैं we can't visualize the light but in presence of light we can see the other thing actually light is a type of energy light एक प्रकार की उर्जा है जिसको खुद नहीं दिखाई देगी लेकिन उसके प्रजिन से हमें कहीं सारी चीज़े अलागरा सब चीज़े दिखाई पड़ेंगी जैसे कि हम बात करते हैं कि एक कबड़ है उस कबड़ में कहीं पर एक क्वाइन पड़ा हुआ है उसक्ताइब को धुदने के लिए और टॉर्च लेकिसमें अगर में इंटर करते हैं कबड़ में तो आप देखिए हमें जब तक टार्च की लाइट उस पर नहीं पड़ेगी वह चीज़ हमें नहीं दिखा है कि क्वाइन से लाइट रिफ्लेक्ट होके हमारी आंकों पड़ेगी हमें यह क्वाइन दिख जाएगा तो यह चीज़ के लिए रहे कि लाइट बाइसल्ट बिजूलाइज नहीं होती लाइट को हम नहीं देख सकते हैं लेकिन लाइट की प्रजेंस में हम अधर औबजेक सब्सक्राइब आपको कि लाइट जो होती है वह ओल्वेश ट्रगाल इन स्ट्रेट लाइन सीधी रेखा में चलती है प्रकास में सा सीधी रेखा में गति करता है यह कहीं पर भी टर्ण नहीं होता है जब तक उसके राश्ते में कोई भी ऑबजेक्ट ना आ जाए अब ऑब इस ट्रावल ने स्ट्रेट लाइन और यह जब किसी ऑबजेक्ट रुपढ़ती है तो उसका रिफ्लक्षन होता है यह हम नॉर्मल यह कहले कि जब किसी ऑबजेक्ट से लाइट टकराती है और टकराने के बापस आती है तो हम उस चीज को देख पाते है और सिर्पिस को यह देख पाएंगे लाइट इसके रास्ते में अगर कोई अब्जेक्ट आ जाता तो उसके गौर्डिंग साड़ बनेगी यह रिफ्लक्षन होगा यह ट्रांसवर होगा यह डिपेंड करता है अब्जेक्ट पे अब्जेक्ट की तो यह अब्जेक्ट जो होते हैं तीन टैक नहीं हूने देते यह निकी उनके बैक साइड में क्या है हम नहीं देख सकते अब्जेक्ट आरमौन एज ओपेक्ट जिसकि हमां गेटब में दीवाल है और खिड़की यह फिर भुक है पहले हैं तो उसके बैक साइड में क्या मिए कांट थी डैट क्यों कि या प्जेक्ट अब्जेक्ट होते हैं जिसी कि आपने देखा होगा विंडो में जो कांच लगी होती है जो विंडो में कांच लगी होती है उसके पीछे अगर कुछ है तो हमें यह देखता है कि कि क्लियर ली तो ऐसे प्लेक्थ को ट्रांसlesiंट उप्जेक्र तो होगी लेकरी पास उगी और शजा विंड़ासट्री प tenants आपायों किहां कि अब ट्रांस्पेयरंट 1045 मृण उखक्ते हैं चैनुट देख सकते हैं अब जब light opaque पर पड़ती है यानि कि अपार दर्सी पतार्थों पर तो यह transfer नहीं होती है और shadow create करती है जब यह light Translution पर पड़ती है तो यह पासली ट्रांसफर होती है यानि light shadow बनती है और shadow और कुछ पासली ट्रांसफर भी होती है और लेकिन जब यह light transparent पर पड़ती है तो shadow नहीं बनती है यह light इसको अपने पास हो जाती है लेकिन उसके कुछ अपने पास से disturbed हो जाती है इसको हम पढ़ेंगे आगे तो अभी आपजेट की बारे में समयंग में आगे आपको अब देखते हैं कि light अगर हम इसे opaque की बात किए light इस पर पड़ेगी तो यह टकरा के बापस जाएगी इसको क्या करते है तो देखें हम इसको कुछ एक रूर्स के recording समझते हैं जिसे कि प्लेन ऑबजेक्ट है कोई इस पर रे आफ लाइट आती है ठीक है अब यह ऑबजेक्ट है यहां से light पास नहीं होगी तो कहां जाएगी तो यह लाइट जो है आएसे ट्रांसपर हो जाएगी इस इस लोँ आज रिफ्रेक्शन लेकिन अब एक बात सोचने वाली है हमने इसको लाइन को यहीं इसे बना सकते थे यह ऐसे बना सकते थे पर हमने ऐसे ड्रॉण ना कर गे हमने बिल्कुल स्टेट ऐसे ड्रॉण की क्यों तो इसके लिए हमे इंसिडेंट रे रिफ्लेक्टेड रे एंड्रोन्मल रे ले ओन सेम प्लेन यानि कि आप्टित करण परावर्टित करण और अविलंब एक ही तल पर होते हैं सेकेंड क्या है देखिए इंडल अफ इसे कूर्ट टूधा अगल ऑफ रिफ्लेक्शन ऐप्तित क्लीपों कर फेंब अब यहां पर देखिए कि इंसिडेंट रहान में और रे कहोंता है अब है को जो सोर्स Cr आarnya एक लीडिसरे इस नोऌगा दो ऑसिद्ट होती है शर्स ऑ लाहिट तो यह इन्सीडेंट वह उनायत बूंग बबन में बॉपर सकते स्गए तोलु में तोलु प्रावर्वर्स अगे इस नोह भूरें के इन होती है एक और लाइन बनाते हैं एक रे बनाते हैं डाइट रे इस नॉन आज नॉर्मल रे यानिकी अभिला अभी यह समझ में आई होगी अब बादाती एंगल आफ इंसिदेंट एंड एंगल और रिफ्रक्शन क्या है तो एंगल नॉर्मल रे से जो एंगल काउंट किया था दैट इस नॉन ऐस इंसिदेंट एंगल अप्तित कौन और नॉर्मल रे से ही यह तंट किया दाद इस एंगल ऑफ रिफ्रक्शन यानिकी परावत्त कून कहीं लोग गल्ती करते हैं क्या करते हैं कि जैसे कि यह लाइन आ रही है तो इसको एंगल आब इंसिदेंट लेगते इंग इसको एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन दैट इस टोटली रॉंग यह तो आपको रिफ्लेक्शन के वारे समझ में आया है मैंने आपको रिफ्लेक्शन के लिए अब इमेज फॉर्वेशन बाइप प्लेन मिरर देखते हैं कि प्लेन मिरर से इमेज कैसे बनेगे अच्छी डैट इस इस इसे का ही पार्ट है और अब कोई पने पर है तो वह एज दिखाई पड़ेगा अब इस दिखाई पर है इस दिखाई पड़ेगा अब देखता है तो वह वर्चुछ दिखता या निकी आभासी अब real और virtual क्या होता इसको बसको सकते हैं लेकिन इमेज ह κिसी इमेक पर उतार नहीं सकते हैं तो हम these इमेज दिखेगी लेकिं सीसे में इमेज दिख रहे हैं यह वह हमीं सकते हैं तो यह झूदध आप करना है कि आप सिद्धाइ कहीं होता है तो बिल्कुर सिस्टार है तो same size बनती है सेम अभे से स्टेंस बनती है और इर्ट बनती है वर्च्वाल समेशा है सियल साइज इस ये पार्शली इनवर्ट्ट होती है कैसे इसका लेफ्ट जिसन वो ढलती हो या के लाज पार इस प्रिया, जोंक्प छार है यह का करसा है, आए हगो पिलाए को फू stitched शी ब mêsίνों, इंपाने पर 100多ताइव निंद्ग गोली दरपड को भी देखे हैं अक्राइव एक चीज हो समया है, यो ये प्मारी ह सब्सक्राइल, आपर on only Part 2. चाहिकंथ की बूले से इसको काटारे से इसे होता है इस को कट करकि इतने इंप निकर कर दिया तो यह जो मिरेष्ट रह próxim से बसता है इeed कह अब एस साइब होगर बेते जाएंब मिर्ट में एक साइट पॉलिस होती है और यह साइट हम देखने के लिए यूज़ करें तो यह वह दाता है इस टाइशी दवा हुआ पार्ट हो गया इसको कहते हैं कॉन के लिए इसके अंदर का साइट पॉलिस कर दें बाहर के साइट को यूज़ करें तो देट इस कॉन वेक्स मिरर को तल्द पड़ अब यह देखें यहापे दिस इस कॉन के दिस इस कॉन विक्स मिरर आप अपने कभी स्पून देखेगा स्पून में दो से टिकते हैं इस वह दूनों यह दोनों में अपनी इस प्यूमियगस दोनों में जब आप इन दोनों में आपनी इमेज देखेंगे तो वह आपको समझ में estásd chant में हैं की do a और he kawns the Old Program 對 कल् pó इंवाण भूज़ क्षी है तो अब हम आगे बढ़ते हैं अब इनके में आurg tu Cle Button प्रफिस क्या है अब इसको देखते हैं तो देखें जैसे जब यह सरकल था पूरा तो वह सरकल जिस पॉइंट से ड्रॉड किया गया था यानिकि इसको कहते हैं सी ब्रकताज जिय चा इसको सी से डीनोट करते हैं अब सी कटे और यहां से चींठ ऑध मारे सब सुफ दिस्टेंस उता है जहाँआप प्रिंसिपबले क्या इस उस जगर को कहते हैं पी से नियूट किया जाता है डुर। आप सेंटर करने तिदिस्टेंस होती इसको कहते है रेडियस आपको पता है और देखें इन दोनों की बीच की जो इसटेंस होती यह रेडियस का हाफ यह होता है इसको आयाता है यह मैंकि प्रिंस्पल यह रेडियस होती है अभी समझ में आगे आपको आगे पढ़ते हैं इसके तरफ इसमें बढ़ी चीज है जिस पॉइंट इसको ड्राउ किया गया है यह दैट इस इंटर आफ कर वेचर सी उसका जस्ट हाफ टीक है उसका जस्ट हाफ चुओ था होता है वह अप बैले कि कहा जाता है इसे रहे आफ ना दयाफर का देखिएगा एनको इसमें आती है यह यह आएगी तो इसका नॉर्मल यहां होगा यह आईगी तो इसका नॉर्म्ल एक이지 वह सारी की सारी फोकल लेंद पर एफ पर कंवर्ज हो रही है एक जिए खटी हो रही है तो इसमें जब ड्रॉ करेंगे तो लाइट ऐसे जाएगी यहां यहां आई और यह एफ के कॉर्डिंग जाएगी ऐसे तो यहां पर जो रे आफ राइट होंगी कि वह एक पॉइंट ना करने की बजाए सब वापस हो रही है ताइट स्वाइट इस नोने इस डाइवर्जिंग मिरर इसी लिए कहते हैं कि डाइवर्जिंग मिरर यानि कि अब सारी दरपड़ कि यहां तो आपने देख लिया अब आगे देखते हैं कि इनसे इमेश फॉर्मेशन कैसे होती हैं यानि की रूल आफ इमेश फॉर्मेशन बाई स्पेरिकल मिरर अब देखें एला टॉपी के रूल आफ एमेश फॉर्मेशन बाई स्पेरिकल मिरर यानि गोली दरपड़ द्वारा प्रतिविम्ब का बनना अब देखें सबसे पहले हम बात करते हैं रूल्स की अब यह पहला टॉपी यह है वेर रे आफ लाइट कांस पैर यह रूलल होता है जब रेप्रिश्पल एक्सिस के पैर राति है यह हमेशा फोकस से ही ट्रांसपर होती हैं Pode बार अब बेक्स मिरोर कि एफ चीज अधिक रेया फ्लाइट यह आई क्योंकि पेहांड दा मिरा मुसको ड्राइब नहीं कर सकते लेकिन लेंगे उसी के वाड़िंग एप से ट्रांसफर होगी तो यह ऐसे ट्रांसफर हो जाएगे यानिकी इंसीडेंट जो है इस इंसीडेंट यह है और इफ्लेक्टेड यह है तो पहला रूल के रहा वें रेया फ्लाइट कमस प्रिंट पर एक्शेश एट ट्रांसफर वूप आफ ओके जब प्रकास की किरेंट पर आती है तो यह हमेशा एफ से गुजरती है यानिकी इस पास इस ऑल्वेस फॉर्म फोकस अब देखों सेकेंड रूल लेगते हैं वें रेया फ्लाइट कंस ऑन एफ जब प्रकास की किरेंट एफ पर आती है तो क्या होता है देखें पहलें इसको करेंगे ठीक है आप अब कहाँ पे कि रेया फ्लाइट कैसे आ रही है एक पर आरी इस पैर यहां तक हो जाएगी अब यहां से यह पाइले ट्रांसफर होगी देखें ऐसे अब इसे तो इंसीडेंट रेये रिफ्लेक्टेड रेय यह यहानि कि पहला और दूसरा रूर एक द ट्रांसफर होती है सेकंड डूर रूल में देख रहे हैं एड़्ाटी तो पैरल ट्रांसफ्र होती है् पान के खुरा पछान के भी बना लते हैं Всё प्गे अगर आम प्लंट ए कर लेते हैं जिसको पहले पता है जयसा कि मैंने पहले पता है सी जो होता है यह उस संपर शर्कल का सेंटर में होता है यहीं कि प्रिंसिपल ऐसा जा रही है ऐसे कोई भी डिलाइन वोग्रेशें को यह अगर सी सी निकलती थे तो आप गई आइस और प्रिंसिपल एक्सिस डुकुल वैसे ही बिएव करेगी इसलिए उसमें कोई भी चेंज नहीं होगा यानि की जैसे वो इंसिडेंट आएगी वैसी ही रिफ्लेक्टेड होगी नो चेंज आइसे ही कॉनवेक्स के टाइम में होगा कि जो सी पर अगर रे ओफ लाइट आती है तो वो सीडी जाएगी कोई भी चेंज नहीं होगा इंसिडेंट भी यहीं होगी रिफ्लेक्टेड भी यहीं होगी क्योंकि सी इस दा सेंटर ऑफ सर्कल जिससे यह स्पेरिकल मिर काटा गया और इसकी एंपर जो कि खोड़ियों क्या है कि बने डिया आफ अफ लाइट कमस आझ पी ती यानिकि वोह मैंने बताया था पोल पे आगए था यह तो क्या और यहां पर जोब रेफ्लाइट को पी आईगी तो गुल सेंद रूल उप्य अफ एक्विल अनिकि रूफ इंसिड इस आपको फॉर्थ चारों पूल आपको अच्छा समझ में आगए होंगे पहला rule when ray of light comes पहला to principal axis तो वो F से transfer होती है second rule जब F पर आती है तो वो P से transfer होता है third rule center of curvature पर आता है तो कोई भी change नहीं होता है just it is transfer होती है कोई change नहीं आता है fourth जब P पर आता है pole पर आता है तो वो angle के according to transfer होता है angle of incident is always equal to the angle of reflection I hope यह आपको अच्छे से समन में आया होगा आज के लिए से इतना ही क्योंकि मैंने आपको बताया है 13 part में मैंने इस video को transfer किया है तो first part आपका complete होता है अब तो second part आपको मिलेगा उसमें image formation by spherical mirror मिलेगा उसी के numericals मिलेंगे uses मिलेंगे all of that ठीक है तो इस channel को subscribe कर दीजिए जिससे आपको second video और third video टाइम से मिल जाए और अगर आपको समन में आया है और कोई भी अगर doubt रहता है तो आप मुझे ज़रू बताएगा comment box में बताएगा और इसकी image formation आपको written में चाहिए मैंने discussion box में इसकी PDF डाल दी है तो आप वहां से इसको PDF ले सकते हैं ठीक है तो इसको like करिए subscribe करिए और अपने friends के साथ में इसको share करिए मिलते हैं next video में bye bye